Hello students, how are you? My name is Amir and we are going to start the class 12th physics. Chapter number 1 is the Electro-Statics. Actually, this is the unit number 1 of the Electro-Statics. It has 4 chapter, number 1 is the Electric Field, second one is the Coast Low, third one is the Electric Potential and next one is the Electrical Capacitance. यह जो यूनिट है, इसमें 4 chapter contain नहीं है, इन 4 में से 3 questions पूशे जाते हैं, कितने questions? 3 questions, total जो marks से 7 marks, एक question आता है, इसमें major जो 5 marks का आता है, और दूसरे question आते हैं 2-2 marks के, clear? सोरी, 1-1 marks के, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाल हैं, इलेक्टरिक फील्ड, चारों चेप्टर हैं, बहुत एजी हैं, समझने की बात हैं, बस, clear? तो आईए, स्टार्ट करते हैं, चेप्टर नम्र फास्ट, इलेक्टरिक फील्ड, परस्ट और वी नीट तो इस्टेटि यह फिर हम कह सकते हैं, रेस्ट, जब चार्ज रेस्ट में होता है, तो उसको क्या बोलेंगे हैं, अम ऑलेक्ट्र स्टेटिक ज यह एक दार, ग्रद कर करें तो यह स्टेट्र स्टेटिक जह需 Fazer तो जब अहने को नबर फॉस्ट एलेक्ट्रिक फील्ड यह फिसको बोलता है विद्दूद छेत्र केलियर आज वहम टॉपिक कवर करने वाले हैं वह चार्ज क्या होता है दूसरा टॉपिक है टाइप सोफ चार्ज कितने प्रिकार का है एंधर टॉपिक इस दा प्रॉपरिटी ऑफ चार्जेस जो भी आप कुछ देख रहे हुए ना पैन कॉपी किताब में कैमरा माइक फैन जो भी कुछ everything is matter हवा है ना तो मेंटर आगे समझ में everything around us is called matter और हर एक मेंटर की प्रॉपर्टी होती है हर एक मेंटर की एक प्रॉपर्टी होती है जिसको बोलते हैं चार्ज जो चार्ज की को पास चार्ज होता है देखो थोड़ा सा basic समझे अगर positive charge और negative charge दोनों equal होते हैं तो वह कैसा हो जाता है बेटा neutral हो जाता है neutral हो जाता या फिर मैं बोल दूँ इसको कैसा हो जाएगा वह उदासीन कैसा हो जाता है पूदासीन हर एक चीज़ के पास charge है लेकिन वह उदासीन द करते हैं types of charge के चार्ज कितने तरीके के होते हैं there are two types of the charge number one is the positive charge and second one is the negative charge एक atom की structure आप लोगों ने पढ़ी होगी atom की structure कुछ इस तरीके से होती है जिसके अंदर यह जो चक्कर से हैं गोल इनको बोलते हैं बेटा और बेट्स क्या बोलते हैं इनको orbits जिसमें electron move करते हैं electron का मतलब negative particle जिसके अंदर move करते हैं उनको क्या बोलते हैं orbits दूसरा यह छोटे-छोटे से plus का निशान इसको बोलते हैं nucleus क्या बोलते हैं इसको nucleus इसके अंदर होते हैं neutron and proton यह electron तो किसी भी atom के पास जो charge है total कितने चार्ज होते हैं two charge है electron कैसा होता है negative charge, neutron पर कोई भी charge नहीं होता, neutron is a neutral and proton कैसा होता है बिठा? positive charge, तो types of charge कितने होते हैं positive and negative charge πειर नेगेटिव चार्ज जह हैं, सबसे पहले charge क्या है, charge is a fundamental property of animator तूसरी बार हमारे समाझ में आई कि चार्ट कितने प्राइपकार के ह के टाइप सोफ चार्ट दो प्रीकार के होतें पंता हैं पोजित्व एंड नेगेटे इसकी एक प्रोपर्टटि जो हम सब लोग जानते हैं कि दिए को वाजिश है अगर समान चार्च है यह पॉजित्व ह की तो में आपसमें लडाएं को ह Bowl kachen लडायं व होगी को देखके करेंगे बीटा दूरबागिंगे दूर को देखके का मऔर आप सिता जबिसे करते हैं तरफ पर्स लगाएंगे समझ मार यह बात नहीं यह हमर वन होते है पहली प्रोपरिटी या पहला गड़ द्रम कि समान आवेश एक डूसरे को Rolly obtain करते हैं, Sam charge क्या करते हैं बढ़ेर इस्फ करते हैं एड़ी करते हैं, this is the property number one, now we are going to start the property number 2nd जो 12 के इंडेर कॉछ और properties भी होती है charge की जिनके बारे नामrice करते हैं चले कला हुए इसको मैं raise करद случब जल्दी से प्रोपरटी नंबर वन नंबर वन इस दा गंजर वेशन ओफ चार्ज वेशन ओफ चार्ज यानि चार्ज के सारे था बैटा किसी भी आई-सो लेटेट सिस्टम में जो टोटल चार्ज हो हमें रहेगा आई-सो लेटेट सबस्क्राइब करता है तो चार्ज जो किसी भी सिस्टम का कोई एक आई-सोलेटेड सिस्टम ले लिया मैंने माना इसमें जो चार्ज है इस तरीके से यह चार्ज है मैंने इस सिस्टम में कुछ शीट बगे रहे दी कुछ भी चीज की इसके अंदर तो सिस्टम में गड़बड़ी हो गई कुछ सिस्टम कैसे होगे बेटा माइनस टू क्यू पिलस के सिक्स क्यू मैंने का बताओ तीसरा चार्ज कितने कूलम का होगा find the value of third charge तो conservative property के according क्या होता है कि net charge जो किसी भी एक isolated का system है वो same रहता है that means plus 2Q plus 3Q minus 4Q बराबर होना चाहिए किसके 2Q plus 6Q plus दूसरे charge की value मुझे find करनी है तीन और दो पांच माच में चाहर गए एक कूलम बजगया 6 और दो कितने होगे बेटा 8 plus इसकी value find करनी है clear है यह 8Q इदर लाओ कितना हो जाएगा यह minus का 7Q that means यह जो value है यह कितना होगा minus 7Q is that clear to all of you that means charge जो है बेटा हमेशा conserve रहेगा चार्ज को ना तो nest कर सकते हैं नहीं destroy कर सकते हैं यह एक body से दूसरी body पर transfer हो सकता है एक body से दूसरी body पर transfer हो सकता है समझ में आई बात नहीं है इस property is known as the conservation of charge यानि charge हमेशा कहा रहता है conserve रहता है second one is the charge is a quantization of анные गलत रोख जाए कि मैं बोलतों Quick customization of charges क्या बोल दूं강 मतलब सब्सेड कर सब्सेवते चोतर चो चोटव चोट communion सब चोटर चोटव क्या हों आतो lucन आती है पर तो शोटा क्या है एटम ऑन्यास the upon multiple of the electron integral multiple of the electron q is equal to plus minus any plus किसके लिए proton के लिए minus किसके लिए बैटा इलेक्ट्रोन के लिए जो charge होगा वो integral multiple होता है n is the integer जिसकी विल होती है one two three dash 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 that means charge जो देखो आप लोगों ने कभी सुना हुआ कोई भी बोडी जो charge देती है किस देती है one electron donate किये one एक्सट किये यह कोई बोडी है इसने one electron दे दिया यह इसकर लिए two electrons दे दिये यह कर लिए कि आपने सुना है कि इस बोडी ने भ्वही आठे पॉन्ट पांच of charge इसको मैं लेख सकता हूं Q is equal to plus minus any plus for the proton and minus for the electron clear n की value में बता 123456789 बोलते रहो जब तक बोल सकते हो but fraction में नहीं होने चाहिए दूसरा decimal में नहीं होने चाहिए